चाणक्य नीति के अनुसार कुंभ राशि, अगर आप भी है बुद्धिमान तो भूल कर भी किसी को न बताएं ये चार बातें। दोस्तों, अगर हम इतिहास की बात करें तो इतिहास के सबसे चालाक या यूं ही कहे कि सबसे बुद्धिमान acharya chanakya neeti से हर कोई वाकिफ है, मगर फिर भी आज हम आपको चाणक्य द्वारा बताई गई एक ऐसी जानकारी से रूबरू करने वाले हैं जिसके बारे में जानने के बाद यकीनन आपका भविष्य संवर जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस जानकारी से वाकिफ होने के बाद यकीनन आपको पता चल जाएगा कि आप जीवन में क्या गलतियां कर रहे हैं। यानी अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो चाणक्य की ये नीति भविष्य में आपके काफी काम आएगी। दोस्तों, चाणक्य नीति के अनुसार बुद्धिमान लोग भूलकर भी किसी को न बताएं ये चार बातें। बहरहाल आज हम आपको उन चार बातों के बारे में रूबरू करवाना चाहते हैं जो चाणक्य नीति के अनुसार इंसान को भूलकर भी किसी दूसरे को नहीं बताना चाहिए, क्योंकि इससे बाद में उसी का नुकसान होता है। तो चलिए अब देर किस बात की, जानते हैं उन चार बातों के बारे में जो एक बुद्धिमान व्यक्ति को कभी भी किसी दूसरे इंसान को नहीं बताना चाहिए। इसमें सबसे पहली जो बात है, धन में हानि या व्यापार में घाटा होने को लेकर चर्चा करना। गौरतलब है कि चाणक्य नीति के अनुसार यदि व्यक्ति को धन का नुकसान हो जाए या व्यापार में घाटा हो जाए तो इसका जिक्र उसे भूलकर भी किसी दूसरे के सामने नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, चाणक्य के अनुसार इस बात को खुद तक ही सीमित रखना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि जब दूसरे लोगों को आपकी आर्थिक तंगी के बारे में पता चलता है तो यकीनन वो आपसे मुंह फेर लेता है और आपका मजाक उड़ाते हैं। इसके अलावा चाणक्य के अनुसार खुद अपनी मेहनत से इस आर्थिक तंगी से बाहर निकलने की कोशिश करनी चाहिए। दोस्तों, दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है, व्यक्तिगत समस्या। चाणक्य के अनुसार हर व्यक्ति की अपनी निजी जिंदगी होती है। ऐसे में किसी भी व्यक्ति को अपनी निजी जिंदगी के मुद्दों को किसी दूसरे के सामने जाहिर नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, यकीनन दूसरों के सामने ऐसी बातें करने से न केवल आपकी समस्या बढ़ेगी, बल्कि जिन लोगों के साथ आप ये बातें शेयर करेंगे वही लोग आपकी पीठ पीछे आपका मजाक भी उड़ा सकते हैं। आप भले ही माने या ना माने, लेकिन सच तो यही है कि लोग दूसरों के दुख को देखकर बेहद खुश होते हैं। दोस्तों, तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है, पत्नी के चरित्र के बारे में चर्चा। चाणक्य के अनुसार एक बुद्धिमान व्यक्ति वही होता है जो अपनी पत्नी के चरित्र के बारे में किसी दूसरे के सामने चर्चा नहीं करता। जी हाँ दोस्तों, इससे न केवल आपकी पत्नी की बल्कि आपकी भी बेइज्जती होती है। इसके अलावा कुछ बातें ऐसी भी होती हैं जो आप किसी दूसरे को नहीं बताना चाहते, लेकिन बातों-बातों में चर्चा के दौरान वो बातें भी मुंह से निकल जाती हैं, जिसके चलते भविष्य में आपको काफी परेशानी हो सकती है।
दोस्तों, आखिरी और चौथी जो कि महत्वपूर्ण बात है, अपमान की बात। चाणक्य के अनुसार किसी भी दूसरे को गलती से भी यह न बताएं कि आप किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा कभी बेइज्जत हुए हैं। इसके साथ ही कभी भी किसी को ये भी ना बताएं कि जीवन में कभी किसी ने आपका मजाक उड़ाया था। यकीनन अगर आप इस बारे में किसी दूसरे को बताएंगे तो ऐसा हो सकता है कि वो भी आपका मजाक उड़ाने लगे, जिससे आपके मान सम्मान को ज्यादा ठेस लगती है। तो दोस्तों, वैसे इस जानकारी को वीडियो के माध्यम से देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि आपके जीवन में कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए और कौन सी बातों को दूसरों के सामने जाहिर नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक करेगा। अगर आप भी इस तरह की गलतियां करते थे तो हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और उन गलतियों को जरूर सुधारेगा। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।